हे गाई सुवागत आप सभी का एक और नई वीडियो में तो भाई यो हमारे रोफिरों की सीटी में दुबारा से लोट आया है मिस्टर मेट और वो हम सबसे बदला लेना चाहता है हमारे रोफिरों से पुलिस वालों से और सूपर हिरों से भी वो हम सब को एक एक करके मार कर खाब लेकिन हमारे रोपिरों को अब पता लग चुका है कि वो कहा पे चुपा हुआ है। हाँ दोस्तों वो टिप्सन भाई के घर में चुपा हुआ है। उसने एक इंसान को मार लिया है और उसको खा भी रहा है। चलो टिपसन भाई के घर पे चलते हैं और सबसे मेले उसको जेल बिज़ुआते हैं टिपसन भाई तुने मिस्टर मीट को अपने घर में चुपा के रखा है मैंने सोचा नहीं था कि तुम एक सीतान को अपने घर में चुपाओगे अरे रो फिरो मैंने अपने घर पर मिस्टर मीट को नहीं चुपाया और तुमारे पास में क्या सबूत है कि वो मेरे घर के अंदर है अगर दुबारा बोलोगे ना तो मैं तुमें जेल बिज़वा दूगा वा टिपसन वा अभी तुम रोपिरों को भी जेल बिज़वाएगा हमारा दोस्तों कर हमारे साथ गद्दारी करता है और तुझे सबूत चाहिए ना तो एक बार अपने घर का दरवाजा खौल फिर में तरको सबूत लाके देता हूँ दोस्तो एक बारी बस ये दरवाजा पुलिस वालों को देंगे और फिर टिपसन तो गया जेल की अंदर तो दोस्तों काफी लंबा सपर ते करने के बाद में हम लोग आ चुके है टिपसन भाई के घर के अंदर और अभी मेरे पास भी गन भी है भाई मिस्टर मीट को मार डालूँगा सच में भाई सच बता रहा चलो भाई मैं इंतजार करता हूं उस मिस्टर मीट का वो जैसे किसी को लेकर आएगा ना मैं उसको शूट कर दूगा वैसे मैं किदर गया अरे भाई में बाहर निकल जाता तो वापस से अंदर नहीं आ सकता था हां दोस्तों अभी टिपसन भाई किदर है मेरे को दिखने र चल तो रहा है लेकिन उसमें कुछ आ नहीं रहा है चलो मैं घर के बाहर तो आ चुका हूँ अब बता टिपसन भाई में तेरे घर के अंदर गया वहाँ पे एक बोडी मिली हुई थी यह तो गया खाम से एक के अंदर ही मर गया शाइद नहीं मरा तो नहीं है शाइद बेहोस हो गया लेकिन अब उसके चकर में पुलिस वाला मेरे पीछे पड़ गया अरे सर जी मेरे को मत मारो यार इस घर की अंदर जाकी तो देखो भाई इसकी अंदर एक बोड़ी पड़ी हो यह टिपसन भाई ने मारा या फिर मिश्टर मीट ने वो तो मेरे को नहीं पता लेकिन इस का डरता रो फिरो पकड़ा गया और उसको जेल हो चुकी है अभी मेरे को भीने पता कि कितने साल की जेल हुई और उनको खा जाएगा और पुलिस वालो को इस बात की खबर तक नहीं चलेगी मैं बाहर केशे जाऊँ अभी भाई यारी पता नहीं यह लोग मेरे को कब जेल स बाहर निकाल सकता है वैसे मेरे को पुलिस वालों से बात करनी पड़ेगी कि टिपसन भाई के घर की चेकिंग होनी चाहिए वो भी पूरे घर की वैसे पुलिस वालों से में बात केशे करो पुलिस वाले नजर भी तो नहीं आ रहे न अरे भाई पूरा जेल तो खाली है क्या म जालियों को तोड़कर मैं जेल से बाहर चला गया था लेकिन इस बार तो भाई पुलिस वालों ने मेरे को काफी स्ट्रोंग जेल की अंदर बंद कर दिया अभी मेरे को लगता है कि आप लोग भी हमारे सूपर हीरो और रौफ हीरो को खुछ कर दो एक प्यारा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके वाई ज़ल्दी से कर दो टिपसन भाई तू तो गया काम से तू ने हमारे बेस्ट फ्रेंट को जेल में भेजा रो फिरो को जेल में भेजा अभी बदा तेरी लाश्ट इच्छा क्या है अरे सूपर हिरो उसको तो मैंने एक एसी जेल में भेज़ दिया है कि वो कभी छूट कर आ ही नहीं सकता और तू यहां से चला जा वरना तुझे भी जेल के अंदर डाल दूगा दोस्तो अब बताओ इसके साथ में क्या किया जा इसको तो कंकाल बना देना ही उचित रहेगा टिपसन भाई तेरी लाश्ट इच्चा गई भाड के अंदर अभी तू मरने के लिए रेडी हो जा ओव वाव इसका तो कंकाल बन गया भाई सच में यह तो अभी पर्मानेंटली बर चुका है लेकिन यार मेरे पीछे वापस से पुलिस वाले आ जाएंगे अभी हम लोग जाएंगे सीधे रोफिरों को छुडाने के लिए अभी जेल हो या पिर यह पुलिस स्टेशन भाई मेरे को कोई नहीं रोक सकता क्योंकि अभी मेरे पास में बहुत ज़दा ताकत ह विसे में छुडाओं कैसी चारों तरब से तो बंद करके रखाएं इन्होंने अरे भाई लगता है कि यह सील्ड बहुत ज़दा मोटी है यह जो लगा के रखेंगे ना लोहें कि यह बहुत ज़दा मोटी है मेरे को इसा लगता है मेरे को पुलिस वालों से बात करनी पड़ क्योंकि अभी हमारे पास में यही तो एक ताका थे ना भाई हम लड़ भी तो नहीं सकते लड़ेंगे तो वह हमें मार डालेंगे मैं पीची से चुड़ाने की कोशिज करता हूँ हाँ इसी जेल की अंदर था इसको मैं तोड़ दूगा लेकि यार फिलिस वालों ने इतनी खटो और जेल के से बढ़ा ली यह तो काफी ज्यादा स्ट्रोंग है मैं इसको नहीं तोड़ पा रहा हूँ भाई इसकी सामने तो सूपर हिरो की शक्ति भी काम नहीं कर रही है तो फिर हम लोग के से चुड़ाए भाई हाँ मेरे पास में एक और आइडिया है हम लोग पीच में आ रहा है मैं पुलिस वालों को बुला रहा हूँ और तू मेरे पीचे पीचे आ रहा है कहां पे चले गए हाँ आये तो सही मेरे पीचे गाड़ी आ जाओ भाई कर लो मेरे को अरेस्ट फिर तो हम लोग जेल को तोड़ कर बाहर निकल जाएंगे चलो भाई करो करो जल्दी से रिष्ट करो मेरको पुलिस वालो चलो भाई हम लोग अरेश्ट हो चुके है और सूपर हीरो भी आ चुका है जेल की अंदर चल भाई अब तोड़ने की प्रेक्रिया इस्टार्ट कर तेरी बगल की अंदर ही रोफिरो भी है तो सही दोनों जेल एक जेसी पता नहीं क्यों लग रही है मेरको यार क्या हम लोग दोनों फस्चुके ही जेल की अंदर ये तो एकदम बूलबले की तरह है और बाहर मिश्टर मिट सब को बार मार कर यानि खा रहा होगा ऐसा ही कुछ है भाई वो दूबारा से उस घर के अंदर आ गया होगा किसी को लेकर यानि मार कर भाई अभी हम लोग जाए तो जाए कैसे ये भी अटक जुका है मेरको तोड़ना पड़ेगा भाई लेकिन तोड़ू कैसे किसको तोड़ू ये दिवार तो नहीं तूटने वाली है ये काच भी नहीं तूटेगा मैंने सोचा कि मैं जेल की अंदर आकर रोपिरो की थोड़ी सूपर हीरो की शक्ति इस्तमाल करके तोड़ कर निकल जाएंगे लेकिन ये ये तो काफी अजीब सा जेल है दोनों जेल एक जेसे है ये AC भी नहीं तूट रही है ये देखो काफी इस्ट्रोंग बनाया है ये केसा जेल है ये तो तूटता ही नहीं ये और यह ना कोई हमें कोई बाहर निकालता है दोस्तो शूपर हीरो बहुत ज़्यदा कोसिस कर रहा है इस जेल से बाहर निकलने के लिए लेकिन मेर को नहीं लगता कि भाई ये इस जेल से बाहर निकल पाएगा अभी क्या होगा उनलोगोंगा हाँ दोस्तो मिस्टर मीट तो पूरी सीटी के लोगों को बार कर खा जाएगा मैं उपर से देख तो पा रहा हूँ लेकिन देख कर क्या फाइदा हम लोग निकल नहीं सकते उपर भहुत मोटी यानि छटे भाई हम लोग कभी नहीं निकल पाएगे अभी कोई बचा सकता है तो कौन बचा सकता है भाई उन लोगों को रोपिरो भी अंदर आ चुका है जेल के अंदर और सूपर हीरो खुद जान पूछ कर अंदर आ गया इसने जोचा कि मैं रोपिरो को छुडा लूँआ लेकिन ये खुद अटक चुका है दोस्तो अभी पूरी सीटी और इन दोनों को अगर कोई बचा सकता है तो वो है लावागोड अभी बहुत सोलिया हाँ दोस्तो ये हमेशे अपनी गूफा के अंदर सोता रहता है लेकिन अभी लावागोड बनने का टाइम आ गया है भाई पूरी सीटी और रोपिरो सूपर दोस्तो वेसे मिस्टर मीट अगर किसी से डरता है तो वो लावागोड से डरता है हाँ दोस्तो पिछली बार भी लावागोड ने उसको भाई बहुत पटक पटक के मारा था हाँ दोस्तो इसको तो देखने मातर से वो भाग जाता है वेसे भाई इन दोनों के अंदर टक कर ह हो सकती है वो भी बहुत ज़दा खतर राग क्योंकि इनकी साइज एक जिसी है हाँ दोस्तों वैसे मैं मानता हूं कि यार लावागोड थोड़ा सा उससे मोटा है यानि मिश्टर मीट हमारे लावागोड से थोड़ा बहुत छोटा है लेकिन भाई हम लोग पुलिस इस्टेश मिश्टर मीट अगर और इसकी फाइट हुई ना तो भाई पूरी सीटी हिलने वाली अभी चल भाई मिरको लेके चल पुलिस इस्टेशन तू जो भी यह भाई तेर को यारी तू मिरको जानता है ना मैं इस सीटी का हीरो हूँ और पुलिस वाले तो यारी टिप्सन भाई की साइड में हो चुके सब के सब आओ भाई अभी कैसे पकड़ोगे मेरा ड्राइवर बहुत जद्ध हेवी है तो दोस्तो इसका नेक्स पार्ट बहुत जल्द आएगा तो मिलते हैं किसी एक और धमाकेदार वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई